Hello friend, welcome back to my video. आज के इस वीडियो में हम लोग GK GS के इम्पोर्टेंट प्रश्न करने वाले हैं जो कि केमिस्ट्री सेक्शन से हैं। ठीक है, ये प्रश्न जो है आपके आने वाले सभी एग्जामों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये प्रश्न जो है ऐसे प्रश्न हैं जो कि एग्जाम में पूछे गए हैं। ठीक है, आने वाले सभी एग्जामों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है, इसलिए उम्मीद है वीडियो आपको अच्छा लगेगा और आप वीडियो पर पूरा ध्यान देकर पढ़िएगा। चलिए पहले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। पहला प्रश्न जो है एलपी टीयर वन एग्जाम में आ चुका है सत्रह आठ दो हज़ार अठारह के पेपर में। तो पहले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु ठंडे या गर्म जल के साथ प्रतिक्रिया नहीं करती है, पूछा गया है। तो कौन सी धातु प्रतिक्रिया नहीं करती ठंडे या गर्म जल के साथ? तो यह है एल्यूमिनियम। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए। कार्बन के उपयोग द्वारा अपचयन करके निम्न धातुओं में से किसको प्राप्त नहीं किया जा सकता है? यह भी एएलपी टीयर वन के पोस्ट एग्जाम में आया है। तो किसको प्राप्त नहीं किया जा सकता? तो याद रखिएगा यह है सोडियम। सोडियम को प्राप्त नहीं किया जा सकता। सोडियम का नाम सिंबल क्या है? एन ए, परमाणु संख्या ग्यारह, समूह ग्रुप किसका है? ग्रुप वन का मेटल है। ठीक है, इसको प्राप्त इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि इसकी अभिक्रियाशीलता जो है काफी अधिक होती है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु ठंडे जल के साथ तीव्र से अभिक्रिया करती है? तो कौन सी धातु तीव्र से अभिक्रिया करती है? तो याद रखिए ये इसका नाम है पोटेशियम। पोटेशियम जो है ठंडे जल के साथ तेजी से अभिक्रिया करती है और हाइड्रोजन गैस उत्सर्जित करती है। इसके साथ सोडियम को भी नाम ले लीजिएगा, याद रखिएगा सोडियम भी बहुत तेजी से अभिक्रिया करती है ठंडे जल के साथ। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु उच्च तापमान पर भी ऑक्सीजन के साथ प्रतिक्रिया नहीं करती है? तो हाई टेम्परेचर पर भी ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया नहीं करेगी, तो इसका नाम है चांदी। ठीक है, चांदी जिसका सिंबल क्या होता है याद रखिएगा, सिंबल इस बार के एसएससी सीजीएल में आ चुका है, एजी होता है। ठीक है, एटॉमिक नंबर की बात की जाए परमाणु संख्या की, तो ये होती है फोर्टी सेवन। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, धात अधातु में, अधातु नॉन मेटल में आमतौर पर सबसे बाहरी कोश में खाली स्थान इलेक्ट्रॉन होते हैं। कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? देखिए अधातु में जो सामान्यतः बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है होती है पाँच छः सात आठ। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला है, सामान्य धातुओं को उनकी घटती अभिक्रियाशीलता के क्रम में व्यवस्थित करने के रूप में जाना जाता है। ठीक है, तो इसे क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है गतिविधि श्रृंखला। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। ठीक है, अगला है, लोहे को कठोर और मजबूत बनाने के लिए निम्नलिखित में से लोहे में क्या मिलाया जाता है? देखिए, लोहा जो होता है ये थोड़ा सा मुलायम मेटल होता है, ओरिजिनल में जो निकाला जाता है, इसको मजबूत बनाने के लिए इसमें क्या मिलाया जाता है? तो इसमें मिलाया जाता है कार्बन। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, मुलायम मेटल नहीं है, मतलब कि उसमें उतनी ज़्यादा कठोरता नहीं होती, इसलिए उसमें हम लोग कार्बन मिलाकर इसे और कठोर और तन्य और आघात वर्धन्य बनाते हैं। अगला है, निम्न में से कौन आघात वर्धनीय नहीं है? नहीं की बात हो रही है तो कौन आघात वर्धनीय नहीं है? तो यह है ग्रेफाइट। ग्रेफाइट जो है आघात वर्धनीय नहीं होता है, ऑप्शन नंबर डी। अगला है, क्लोर क्षार प्रक्रिया में तीन उत्पाद खाली स्थान, खाली स्थान और खाली स्थान उत्पन्न होते हैं। क्या क्या उत्पन्न होते हैं? याद रखिए, क्लोर क्षार अभिक्रिया में क्या क्या उत्पन्न होता है? तो इस पर उत्पन्न होते हैं हाइड्रोजन, क्लोरीन और NaOH। ठीक है, क्लोर क्षार अभिक्रिया में क्या होता है? NaCl के जलीय विलयन से विद्युत प्रवाहित की जाती है। ठीक है, तो यह जलीय क्लोराइड के इलेक्ट्रोलाइसिस द्वारा सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाने के लिए विघटित हो जाता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला है, सार्वत्रिक सूचक से परीक्षण करने पर पांच विलयन A B C D E F के पीएच मान क्रमशः चार, एक, ग्यारह, सात और नौ प्राप्त हुए। इन विलयनों के लिए पीएच प्लस आयन सांद्रण के बढ़ते क्रम में पीएच मान क्या-क्या होंगे? देखिए, तो देखिए पीएच मान H प्लस आयन का बात हो रहा है, पीएच वैल्यू पे पीएच वैल्यू दे रखा है चार, एक, ग्यारह, सात और नौ। तो पीएच वैल्यू की बात की जाए तो सबसे कम होगा C का, ठीक है, ग्यारह, फिर उससे कम होगा E का, फिर आएगा हमारे पास ग्यारह, नौ, फिर सात आएगा, तो सी ई डी एक ही है मेरे पास, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, तो ये सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला है, भूपेश को कुछ वर्ष तक फसल विफलता का सामना करना पड़ता। जब उसने मिट्टी के पीएच की जांच कराई तो यह लगभग 11.6 था। वह अपने कृषि क्षेत्र की मिट्टी के उपचार के लिए निम्न में से किस यौगिक का उपयोग कर सकता है? देखिए, भूपेश जो है जब मिट्टी का जांच करवाया तो उसका पीएच वैल्यू 11.6 था, मतलब मिट्टी क्षारीय थी। ठीक है, तो इसके लिए उसको मिट्टी में थोड़ा सा अम्लीय पदार्थ मिलाना पड़ेगा, जो कि यहाँ पर है A L two S O four का होल थ्राइस। ठीक है, ये एक एल्युमिनियम सल्फेट, ठीक है, इसे कहा जाता है। ये एक अम्लीय पदार्थ है या फिर फिटकरी इसको कहा जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला है, सीमा नींबू निचोड़ती है और रस को गिलास में एकत्र करती है। जब वह इसमें थोड़ा जल मिलाती है तो उसे महसूस होता है कि इसकी खटास कम हो गई है। जल मिलाने से हाइड्रोक्साइड आयन के सांद्रण पर क्या प्रभाव पड़ता है? देखिए, जब सीमा नींबू निचोड़ी, उसको जमा की और उसमें पानी मिलाई तो H खटास कम हो गया, उससे H प्लस आयन में क्या अंतर होगा? ठीक है, तो H प्लस आयन बढ़ेगा, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। ठीक है, हाइड्रोक्साइड आयन के सांद्रण की बात हो रही है, ठीक है, हाइड्रोक्साइड आयन। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, उदासीनीकरण अभिक्रिया के दौरान H प्लस आयन खाली स्थान से आता है और OH माइनस खाली स्थान से आता है, जिससे जल का अणु बनता है। देखिए, H प्लस आयन कहाँ से आता है और OH माइनस आयन कहाँ से आता है, तो याद रखिएगा H प्लस आयन कहाँ से आएगा, तो ये आएगा अम्ल से, और H OH माइनस क्षार से, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा लवण लगभग सात पीएच वाला जलीय विलयन उत्पन्न करेगा? ठीक है, सात पीएच मतलब कि न्यूट्रल होगा नेचर में, बात हो रही न्यूट्रल नेचर की, तो यहाँ पर जो ऑप्शन है के टू एस ओ फोर, ठीक है, ये जो है यही सिर्फ और सिर्फ उत्पन्न कर सकता है ऐसा लवण जिसका पीएच मान जो है सात होगा, केवल three K two S O four. ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से कौन से दुर्बल अम्ल है? दुर्बल अम्ल यानी कि वैसा अम्ल जिसका पीएच वैल्यू जो है सात के लगभग करीब होता है। तो ये कौन कौन सा है? ये है C H three C double O H, ठीक है, और एक मिनट, कौन कौन सा है? C H three C double O H और एच टू सी ओ थ्री। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए, बाबू एक परखनली में तरल नाइट्रिक अम्ल की कुछ मात्रा लेता है और परखनली को 70 डिग्री सेल्सियस पर लगभग 10 मिनट तक गर्म करता है। नाइट्रिक अम्ल के पीएच मान पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा? तो देखिए, जब ऐसा करेगा वो, ठीक है, तरल नाइट्रिक अम्ल को गर्म करेगा 70 डिग्री सेल्सियस पर लगभग 10 मिनट तक, तो पीएच वैल्यू क्या होगा इसका? पीएच वैल्यू इसका घट जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही होगा।
आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए। नीचे दिए गए कथन पर विचार करें और सही उत्तर की पहचान करें। कथन एक क्या है? एक घ्राण सूचक ऐसी एक ऐसी सामग्री है जिसकी गंध इस बात पर निर्भर करती है कि यह एक अम्लीय और क्षारीय विलयन के साथ मिश्रित है या नहीं। कथन दो क्या है? प्याज लौंग प्याज लौंग का तेल और वेनिला अर्क कुछ घ्राण संकेतकों के उदाहरण हैं। ठीक है, तो ऑप्शन कौन कौन सा है? कथन एक सत्य है, कथन दो गलत है, कथन दोनों कथन सही है, दोनों कथन गलत, या दो सही और कथन एक असत्य है। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, दोनों कथन सत्य हैं पूरी तरह से। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए। निम्नलिखित में से कौन अम्ल क्षारक सूचक नहीं है? अम्ल क्षारक सूचक नहीं है तो यह है स्टार्च पेपर। स्टार्च पेपर जो है अम्ल क्षारक सूचक नहीं है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। पहला है, प्रबल अम्ल और प्रबल क्षारक के लवण उदासीन होते हैं, उनका पीएच मान सात होता है। ठीक है, और दूसरा है, प्रबल अम्ल और दुर्बल क्षारक के लवण अम्लीय होते हैं और उनका पीएच मान सात से कम होता है। तो इसमें कौन कौन से कथन सत्य हैं? इसमें दोनों कथन सत्य हैं। ठीक है, जब दोनों प्रबल होगा तो पीएच मान सात होगा, ठीक है, और जब अम्ल प्रबल होगा, दुर्बल क्षार होगा तो पीएच मान सात से कम, यानी कि अम्ल हल्का सा अम्लीय लवण होगा। ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला पढ़ते हैं, एथेनॉल से एथेनॉइक अम्ल में परिवर्तन को किसके द्वारा उत्प्रेरित किया जाता है, यानी किसके द्वारा बढ़ाया जाता है? इसको बढ़ाने के लिए हम लोग किसका उपयोग करते हैं? याद रखिएगा, इसको बढ़ाने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं? हम लोग उपयोग करते हैं क्षारीय के एम एन ओ फोर और अम्लीकृत K two C R O seven का। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए। नीचे दिए गए कथन पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। पहला है, पीएच में पी जो है जर्मन भाषा पोंटेज को निरूपित करता है, जिसका अर्थ होता है शक्ति, और पीएच स्केल पर सामान्यतः हम जीरो से सोलह तक पीएच मान माप सकते हैं। देखिए, पहला चीज, जो पहला जो कथन है वो सही है पूरी तरह से, और दूसरा कथन गलत है, क्या कि हम लोग जो पीएच स्केल होता है उसमें हम मानते हैं जीरो से चौदह तक, ठीक है, जिसमें जीरो से सात क्या होता है, ये होता है अम्ल, और सात से चौदह क्या होता है, ये होता है क्षारीय, सात क्या होता है, न्यूट्रल होता है। इसलिए जो इसका सही जवाब होगा, ठीक है, बात की जाए सही जवाब की, तो सही जवाब होगा कथन एक सत्य है और कथन दो असत्य है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए।
पहला है, सही उत्तर का चयन करना है। सोडियम हाइड्रोक्साइड क्लोर एल्कली प्रक्रिया द्वारा तैयार किया जाता है। कथन दो है, इस प्रक्रिया में तीन उत्पाद क्लोरीन गैस, हाइड्रोजन गैस और सोडियम हाइड्रोक्साइड उत्पन्न होते हैं। तो इसमें कौन कौन सा कथन सही है? इसमें जो है दोनों ही कथन बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए। नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। पहला है, लिटमस विलयन एक बैगनी रंजक है जो थैलोफाइटा वर्ग से संबंधित पादप लाइकेन से निकाला जाता है। दूसरा है, लाल गोभी के पत्ते, हल्दी, कुछ फूल रंग की रंगीन पंखुड़ियां जैसे कई प्राकृतिक सामग्रियां हैं जो विलयन में अम्ल या क्षारक की उपस्थिति का संकेत देती है। तो इसमें से कौन कौन सा सही है, ये बात हो रहा है। देखिए, पहला कथन जो है बिल्कुल सत्य है। बात की जाए, लिटमस जो है एक लाइकेन के पौधे से निकाला जाता है जो थैलोफाइटा वर्ग से है, और दूसरा जो है वो भी कथन सही है, तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा, दोनों कथन सत्य हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का पीएच मान लगभग कितना होता है? तो याद रखिएगा मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, जिसका फॉर्मूला क्या होता है, एम जी ओ एच का होल ट्वाइस मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। ठीक है, इस सफ़ेद रंग का ठोस होता है, अम्लरोधी होता है। ठीक है, इसका पीएच मान की बात की जाए तो इसका पीएच मान जो है वो होता है दस दशमलव चार। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। 4.7 जो है ये टमाटर के रस के होता है, इसका होता है टमाटर के रस का। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, निम्न में से कौन सा क्षार अल्कली नहीं है? कौन सा क्षार अल्कली नहीं है? तो इसका जवाब होगा सी यू ओ एच का होल ट्वाइस, ठीक है, कॉपर हाइड्रोक्साइड। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, सूरजमुखी का पौधा 6.2 से 6.7 पीएच रेंज वाली मिट्टी में सबसे अच्छी तरह बढ़ता है। यदि किसी पीएच के बगीचे की मिट्टी का पीएच मान 5 है तो सूरजमुखी उगाने के लिए मिट्टी में कौन सा पदार्थ मिलाया जाना चाहिए? देखिए, पीएच मान 5 है यानी कि हल्का अम्लीय है, उसको हल्का सा क्षारीय बनाना है। तो इसके लिए हम लोग इसमें क्या मिलाएंगे? इसमें मिलाएंगे हम लोग चूना, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए, यौगिक एक्स का उपयोग कांच और साबुन उद्योग में किया जाता है। इस यौगिक में क्रिस्टलन जल के 10 अणु मौजूद हैं। इसमें विलयन का पीएच मान 7 से अधिक है। यौगिक एक्स की पहचान करना है। तो याद रखिए यौगिक एक्स क्या है? यौगिक एक्स का नाम है धोवन सोडा, जिसका उपयोग कहाँ होता है? साबुन इंडस्ट्री और कांच इंडस्ट्री में। आगे बढ़ते हैं, अगला है, एक्स एक जलीय विलयन है जिसका पीएच मान कितना है? 2.6। यह दर्शाता है कि विलयन खाली स्थान का है। देखिए पीएच एक जलीय विलयन है, यानी कि लवण विलयन, लवण की बात हो रही है, ठीक है, सॉरी लवण नहीं, मतलब कि जलीय विलयन है। किस टाइप का विलयन है जिसका पीएच वैल्यू कितना है? 2.6 है। तो इसका जो नेचर है ये कैसा होगा? ये होगा प्रबल अम्लीय प्रकृति का, क्योंकि इसका पीएच मान क्या है? 7 से कम है। आगे बढ़ते हैं, अगला है 29 नंबर, अधिक H प्लस आयन उत्पन्न करने वाले अम्ल खाली स्थान हैं, जबकि कम H प्लस आयन उत्पन्न करने वाले अम्ल खाली स्थान कहलाते हैं। देखिए याद रखिएगा, जो अधिक H प्लस आयन उत्पन्न करते हैं, ठीक है, वो प्रबल अम्ल कहलाते हैं, और जो कम H प्लस आयन उत्पन्न करते हैं वो दुर्बल अम्ल कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला है निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल या क्षार के लिए एक प्राकृतिक सूचक नहीं है? देखिए कौन सा प्राकृतिक सूचक नहीं है, तो यह है मिथाइल ऑरेंज। मिथाइल ऑरेंज जो है प्राकृतिक सूचक नहीं होता है, ठीक है, ये एक सिंथेटिक संकेतक है कह सकते हैं। अगला है प्रबल क्षार और दुर्बल अम्ल के मिश्रण वाले लवण का पीएच मान कितना होता है? देखिए क्षार कैसा है? प्रबल है, तो इसका पीएच मान क्या होगा? 7 से प्रबल क्षार है, हाँ सॉरी प्रबल क्षार है, इसका पीएच मान क्या होगा? 7 से अधिक होगा, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, तो आज के वीडियो में इतना था फ्रेंड। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, इसी टाइप और वीडियो के लिए अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, अपना ख्याल रखिएगा and finally thanks for watching.